महाराष्ट्र में सियासी तूफान आ गया है। उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली महाविकास अघाड़ी सरकार विधानसभा भंग करने की सिफारिश कर सकती है। ये संकेत शिवसेना सांसद संजय राउत ने दिए। संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में मौजूदा राजनीतिक हालात विधानसभा भंग होने की ओर बढ़ रहे हैं, यानी अब किसी भी समय उद्धव ठाकरे इस्तीफा दे सकते हैं। ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि किन किन परिस्थितियों में विधानसभा भंग हो सकती है और अगर महाराष्ट्र में विधानसभा भंग हुई तो राज्य में बीजेपी की सरकार बनेगी या फिर राष्ट्रपति शासन लगेगा। चलिए आपको बताते हैं। विधानसभा लोगों के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों से बनती है, इसलिए इसको भंग किया जा सकता है। इसमें मुख्य रूप से राज्य के विधायक शामिल होते हैं। किन किन परिस्थितियों में विधानसभा भंग हो सकती है? जब राज्य में किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है और अन्य दलों के नेता मिलकर सरकार नहीं बना पाते हैं तो राज्यपाल विधानसभा को भंग कर देते हैं। संविधान के अनुच्छेद 356 के अनुसार यदि एक राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुपालन में अपनी कार्यकारी शक्तियों का प्रयोग करने में विफल रहती है या सरकार संविधान के अनुसार बताए गए नियमों का पालन नहीं करती, तो उस राज्य का राज्यपाल इसकी रिपोर्ट राष्ट्रपति को भेजता है, जो कि केंद्रीय कैबिनेट के परामर्श के अनुसार राज्य में विधानसभा को भंग कर राष्ट्रपति शासन लगा सकता है। अगर राज्य में चल रही गठबंधन सरकार अल्पमत में आ जाती है और अन्य दलों के पास सरकार बनाने के लिए जरूरी बहुमत नहीं है, तो ऐसी स्थिति में राज्यपाल नए चुनाव कराने के उद्देश्य से राज्य की विधानसभा को भंग कर सकते हैं, जैसी स्थिति फिलहाल महाराष्ट्र में बनती हुई दिखाई दे रही है। अगर विधानसभा चुनाव किन्हीं कारणों से, जैसे राज्य का विभाजन, बाहरी आक्रमण आदि से स्थगित कर दिए जाते हैं, तो भी राज्यपाल विधानसभा को भंग कर सकता है। हालांकि राज्यपाल के इस फैसले को संसद के दोनों सदनों द्वारा 2 महीने के अंदर अनुमति मिलना जरूरी होता है। अगर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास विधानसभा भंग करने के खिलाफ अपील की जाती है और कोर्ट अपनी जांच में ये पता लगाते हैं कि राज्य विधानसभा को झूठे या अप्रासंगिक मुद्दे के आधार पर भंग किया गया है, तो कोर्ट विधानसभा का भंग किया जाना रोक सकता है। इस तरह विधानसभा भंग करने का राज्यपाल का फैसला अंतिम फैसला नहीं है और इसे कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। अब अगर महाराष्ट्र में मौजूदा हालात की बात करें तो अगर वहां विधानसभा भंग करने की सिफारिश होती है तो दो स्थितियां बनेंगी। पहली, बीजेपी कहे कि उसके पास बहुमत है, इसलिए विधानसभा भंग न की जाए और उसे बहुमत साबित करने का मौका दिया जाए। वहीं अगर राष्ट्रपति शासन लगता है तो इसके 6 महीने में चुनाव कराने होंगे। इसकी आशंका कम ही है क्योंकि अभी 2.5 साल पहले ही प्रदेश में चुनाव हुए हैं। हालांकि राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी फिलहाल कोरोना संक्रमित हैं, लेकिन अगर राज्यपाल को लगे कि उद्धव ठाकरे की सरकार ने सदन का विश्वास खो दिया है तो ऐसे में वो बहुमत साबित करने के लिए फ्लोर टेस्ट करा सकते हैं। इसके लिए किसी दूसरे राज्य के राज्यपाल को ये अतिरिक्त जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। अब चलिए उस सवाल पर आते हैं कि क्या बीजेपी एक बार फिर सरकार बनाने की स्थिति में है। इसके लिए महाराष्ट्र विधानसभा का गणित समझना जरूरी है।
महाराष्ट्र विधानसभा में अभी 287 सीटें हैं। सरकार बनाने के लिए बहुमत का आंकड़ा 144 है। अब ऐसा दावा किया जा रहा है कि शिवसेना के कद्दावर नेता eknath shinde, उनके साथ 40 विधायक गए हैं। अब महाविकास अघाड़ी की स्थिति देखें तो अगर ये मान लिया जाए कि शिंदे के पास 29 विधायक हैं जो बागी हो गए हैं, तो महाविकास अघाड़ी की सरकार के पास 123 सीटें बच जाएंगी, जो बहुमत से काफ़ी कम है। वहीं दूसरी ओर बीजेपी की 106 सीटों में अगर 29 विधायक और निर्दलीय 13 जोड़ दिए जाएं तो यह आंकड़ा 144 हो जाता है, जो बहुमत से 4 सीट ज़्यादा है। यानी इस स्थिति में बीजेपी एक बार फिर सत्ता में आ जाएगी। इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल aaj tak.
फालतू बात या बकवास नहीं करेंगे बर्दाश्त। खड़ी हो जाएगी खाट जब चित्रा लगाएगी वाट। वाट लगाती चित्रा त्रिपाठी, सिर्फ aaj tak digital पर।